सब्सक्राइब करें कामता साइबर टीवी को और लेटेस्ट वीडियो और अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें नमस्कर दोस्तों मैं राजेस कामता साइबर टीवी पर फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूँ आज की सुडियो में मैं आपको बतलाने वाला हूँ कि कैसे हम जान सकते हैं कि हमारा मोबाईल है या नहीं है तो आज मैं आपको कुछ साइन बतलाने वाला हूँ जिससे आप समझ सकते हैं कि आपका मोबाईल है या नहीं है सबसे पहला साइन तो यह है कि आपका mobile जो है जब भी hack होगा तो आपके mobile का camera जो है वो automatically जो है वो on हो जाएगा जब भी आप off करेंगे वो दुबारे से कुछ से on हो जाएगा इस तरह का यदी sign आपको आपके mobile में दिख रहा है तो आप पूरी तरह से आप confirm हो जाएग कि आपका mobile जो है वो हो चुका है तीसरा sign जो है वो यह है कि आपके mobile से message send होने लगेगा बिना किसी text के coding में या फिर वो blank message जो हो send होने लगता है इस तरह का sign यदी आपको दिख रहा है तो आप समझ जाएं कि आपका mobile जो है वो help हो चुका है और चौथा और सबसे मत्पून बात यदी आपके mobile में अचानक से battery जो है वो कम होने लगे यानि कि 50% battery खत्म होता है और अचानक से वो आपको 70% या 80% battery खत्म होने लगे तो आप समझ जाएं कि आपका mobile जो है वो hack हो सकता है तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि आपका mobile hack है और उसके बाद आपको कुछ जरूरी कदम उठाने पड़ेंगे जो मैं आपको बतला रहा हूँ सबसे फ़ली बात यदी आपको ऐसा लगता है कि इस तरह से आपका mobile hack हो गया है तो immediately आपको अपने mobile को factory reset कर देना चाहिए तो उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी आप समझ पाया होगे कि अगर हमारा mobile hack होता है तो उसका sign क्या है आप आगे से इस पर ध्यान रखेंगे यदि ऐसा कुछ आपको दिखता है तो immediately आपको अपने mobile को factory reset कर देना चाहिए उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी यदि ये वीडियो पसंद आई हो तो please इसे like कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने family and friends में share कीजिए ताकि सभी लोग जान सके कि है hiking का ये sign है क्योंकि कई बाद जाने अन जाने हमें नहीं पता चलता है और technology updates लव तो उसकी notification आपको मिलती रहे और दोस्तों यदि आप चाहते हैं हमारे साथ WhatsApp, Telegram या Facebook पे जूर न तो description में मैं उसका link दे रहा हूँ आप वहाँ भी जूर सकते हैं वहाँ पे आपको कई और cyber experts की opinion भी मिलती रहेगी धन्निवाद